किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालने के लिए आपको दो मेथड का प्रयोग करना चाहिए। हम दोनों मेथड बताएँगे, उसके पहले आपको देख लेना है कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर है। किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएँ होती हैं। जैसा कि अगर मैं अभी आपको बताऊँ छोटा सा बात कि भैया चार व छह के बीच में कितनी परिमेय संख्या है, तो नॉर्मली लोग कहेंगे चार व छह के बीच में तो सर जी पांच है बस एक थी। नहीं, तुम्हें एक थी दिख रहा है, बहुत है, लाखों है, करोड़ों है। और देखो इधर, अगर मैं आपको कहूं कि तीन व चार के बीच में कितनी परिमेय संख्या है, तो आप कहोगे नहीं इसके बीच में तो कुछ नहीं है, तीन चार के बीच में कुछ आता ही नहीं, पांच आता है फिर बाद में। ऐसा नहीं है। मोटी मोटी अगर हम बात करें तो आप ऐसे देख लो 3.1, हाँ तीन और चार के बीच में आप ऐसे देख लो 3.1, 3.2, 3.3, ऐसे ऐसे 3.9, 3.10 ऐसे आएगा कि नहीं? ये तो इसके बीच में आएगा, फिलहाल आप जानबे करते हो। लेकिन अभी हम आपको ऐसा तरीका बताएँगे जिसमें आप देखोगे कि किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच में इनफाइनिट यानी अनंत परिमेय संख्याएँ होती हैं। तो अगर आपने तरीका सही लगाया है, आपका आंसर अलग अलग आ रहा है, किताब से मैच नहीं कर रहा है, तो आपको बिल्कुल डरने घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अलग अलग तरीके से यही एक टॉपिक है math में जिसमें आंसर अलग अलग आता है। परिमेय संख्या के बीच में परिमेय संख्या निकालने पर अलग अलग मेथड से अलग अलग आंसर आ सकता है, बाकी और किसी टॉपिक में नहीं आता है। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए, कहते हैं एक ही दिल है कितनी बार जीतोगे जनाब, एक ही तो दिल है कितनी बार जीतोगे। ये आपके फीडबैक है, कमेंट है, देखिए प्यार से। आज बहुत से बच्चों ने सवाल पूछ रखा है तो मैं उनके सभी का सवाल का जवाब दूँगा। देखो ध्यान से, बहुत से बच्चों ने इस तरीके के सवाल पूछा है, ये परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालना, ऐसे लगभग दो ढाई लाख कमेंट्स आए पूरे चैनल पे, अगर जाके देखो आप पिछले दो साल में। तो मैंने सोचा कि क्यों ना समाधान किया जाए। देखिए ये बच्चों के सवाल वही हैं, दो बटा पाँच, एक बटा दो के बीच में परिमेय संख्या निकालना, तीन बटा पाँच, चार बटा पाँच के बीच में, एक बटा पाँच, चार बटा पाँच के बीच में बच्चे पूछ रहे हैं। तो मैं आज उनके सवाल का जवाब बताऊँगा, उन्हें भी खुशी होगी, हमें भी। और ये आपका कमेंट का फीडबैक है, इसका स्क्रीनशॉट तुरंत ले लीजिए, बाद में पढ़ना प्यार से कि क्या विचार हैं आपके हमारी क्लास के बारे में। ऐसे आप भी लिखें कमेंट में, हम आपका भी दिखाएँगे। चलिए आइए सवाल पे आते हैं। हो गया, आओ भैया। तो सबसे पहला तरीका जो है, पहले मैं वो बताऊँगा, उसके बाद दूसरा तरीका बताऊँगा। उसके पहले हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे आपको क्लास का लिंक वगैरह हम डायरेक्ट भेज देते हैं। ठीक है, बढ़िया, आगे बढ़े, चलो आओ। तो सबसे पहला तरीका है, सबसे पहले तरीके में एक सूत्र लगाते हैं। सूत्र का है जाना था, देखा इधर, इसका सूत्र है परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालना, ए बटा बी बटा दो, sorry A plus B equal to, ये आंसर सूत्र है। ठीक है, जहाँ ए बराबर पहली संख्या और बी बराबर दूसरी संख्या। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, दो परिमेय संख्याओं के बीच में निकाला जाएगा तो ए बराबर पहली संख्या और बी बराबर सेकेंड संख्या, यानी दूसरी संख्या। आइए एक और दो के बीच में निकालते हैं। तो सोल्यूशन कैसे करोगे? यहाँ पे हल लिख लियो, सूत्र लगाओगे, अब लिखोगे पहली परिमेय संख्या, ठीक है, ऐसे लिख लो ऊपर एक और दो के बीच में, फिर उसके बाद लिखना पहली परिमेय संख्या, लिख लोगे ना, एक और दो के बीच में पहली परिमेय संख्या A plus B upon two बराबर क्या हो जाएगा भाई? देखो मगर प्यार से, ए की जगह पर वन और बी की जगह पर टू और नीचे दो। देखो ए की जगह पर एक, बी की जगह पर दो, और दो नीचे वाला जो है वो सूत्र वाला है। इस तरीके से आपका हो जाएगा साथी मेरे ये तीन बटा दो, यानी आपका एक आंसर निकल गया डेढ़। डेढ़ बहुत आसान है ना। देखो भाई एक व दो के बीच में डेढ़ तो होगा ना, बहुत सिंपल है, तीन बटा दो का मतलब डेढ़। आओ अगला, ये तो पहला हुआ। अब नीचे लिखो दूसरी परिमेय संख्या, दूसरी परिमेय संख्या, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे सेकेंड rational number. समझ में आ रहा ना मेरी बात? कमेंट के चक्कर में ना पड़ो बाबू, देख लो सिर्फ क्लास प्यार से, बाद में कमेंट करना, कमेंट में हम आपका कमेंट का स्क्रीनशॉट लेके आपका जवाब देंगे ऑनलाइन लाइव आकर के ऐसे, ठीक है। चलो कमेंट करना बाद में। तो इसका भी formula A plus B upon two. अब यहां पर ध्यान रखना, हमेशा वही नहीं रखते जाओगे पहली दूसरी संख्या, क्योंकि आ, एक बात मैं आपको बताऊं, देखो एक बात बताओ तुम, आ, इसके लिए समझो यहाँ पर ये सवाल बाद में करवाएंगे, पहले जो करवा रहे हैं उसके बारे में यहाँ समझो, इस ललके वाले अंदर में, हाँ समझो। जैसे अगर हम निकाल रहे हैं एक व दो के बीच में पांच परिमेय संख्या, थोड़ा समझना। तो साथी मेरे इसके बीच में एक परिमेय संख्या मैंने अभी हाल ही में निकाल लिया 1.5, बोलो निकाला है ना भाई, 1.5 तो वहां पे दशमलव में नहीं बदला है, तीन बटा दो आया है, तो तीन बटा दो लिख लो, ज्यादा आसान है ना। अब अगर एक और परिमेय संख्या निकालना है तो क्या करेंगे भैया, दो लोग के बीच में तीसरे लोग को बैठाना है तो क्या करेंगे, तीसरे लोग को लाख बीच में दफा दिए, ठीक है। अब अगर एक लोग को और बैठाना है तो क्या करोगे, फिर जो बीचों में एक लोग को बैठाया हो ना, या तो उनके और बगले वाले के बीच में बैठा हो या तो इधर ही बैठा हो, क्योंकि फिर बीच में ऑलरेडी बैठा हो। तो वैसे क्या करेंगे, अगली परिमेय संख्या जो होगी मेरे बाबू वो इसके और इसके बीच में होगी।
समझ गए ना? यानी आपका जो ए का मान है ये होगा और बी का मान ये होगा, समझा ना? कोई दिक्कत नहीं। चलो बढ़िया, डन। आइए पीछे आओ। तो ए का मान क्या होगा? तीन बटा दो और धन बी का मान दो, ठीक है। अभी हमने बड़की लाइन खींच के नीचे वाला दो नहीं लगाया, अब लगाया, ओके। चलो तो तीन बटा दो में क्या जोड़ना है? दो जोड़ना है, ठीक है। जोड़ लोगे ना? देखो यहाँ पर मैं आपको अगले पेज पे जोड़ के दिखा देता हूं। जैसे ये चीज समझ गए, पक्का समझ गए ना सभी? इसमें कोई शिकायत होगी तो मुझे बता देना बाद में, चुप्पे से बता देना। चलो आओ, हमें क्या जोड़ना है? तीन बटा दो में धन दो बटा एक। रुको एक मिनट, कुछ गलत है क्या इधर? सॉरी, यहाँ पे देखो नीचे दो कहाँ से आ गया भाई? यहाँ पे नीचे आप दो नहीं लिख सकते हो, यहाँ पे इसको वन छिपा सकते हो अपने मन से, लेकिन दो नहीं लिख सकते हो, ठीक है। तो वन लिखोगे तो ये आपका बनेगा इतना। इसको जोड़ लो बाबू, वहां ले जाके डायरेक्ट लिख देना, क्योंकि वहां पे हमारे पास जगह नहीं है, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीपल करेंगे, तीन एक कम तीन, दो दूना चार, तो ये हो जाएगा तीन धन चार बटा दो। अगर आपको भिन्न का जोड़ना नहीं आता कमेंट करना, उसका अलग से क्लास बनाए हैं, उसका अलग से वीडियो है, ठीक है। तो ये हो जाएगा चार तीन सात बटा दो, ये सेवन अपान टू आया, ठीक है। तो चलो लिख दो लाके, क्या आया? अभी आंसर नहीं आया रे बाबा, नहीं, अभी तो सिर्फ ऊपर वाला जुड़ा है, सेवन अपान टू आया है। आपको थोड़ा छोटा दिख रहा है, थोड़ा मोटा दिखा देता हूं, रुको। देखो तीन बटा दो प्लस दो और नीच का वाला दो और ये वन, अभी आंसर नहीं आया। अभी सेवन अपान टू और नीचे वाला ये बड़का लाइन खींच के दो, अभी आंसर नहीं आया, आंसर तो अब आएगा। देखो कैसे seven upon two upon two, इसको कैसे हल करेंगे, आओ दिखाते हैं तुम्हें। देखो यहाँ देखो, आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं झांके हिंदुस्तान की, इस मिट्टी पे तिलक करो ये धरती है बलिदान की, है ना। तो चलो आओ दिखाएं। आ, देखो एक चीज ये समझो कि अगर ऐसे होता ये तीन बटा चार बटा दो बटा तीन, जाना था ना सब, तो एक का बाहर बाहर का गुणा कर लेते हैं, अंदर अंदर का कर लेते हैं, यानी तीन का तीन में कर लेते तो नौ हो जाता और चार का दो में कर लेते तो आठ हो जाता, ये तरीका है। लेकिन यहाँ इनका किस्मत खराब है, इनका जोड़े नहीं बना है। किसका नहीं बना है? सात बटा दो तो पहले से था, इसका जोड़ा नहीं बना था, इसके नीचे एक लिख दिया, अब इनका जोड़ा बन गया, बन गया ना। तो बहरे बहरे का गुणा कर लो, अंदर अंदर का, बहरे बहरे का मतलब इसका इसका कर लो, कर लो कितना, सात का एक में सात और दो का दो में चार, यानी सात बटा चार कितना आएगा, सात बटा चार। पक्का? आगे बढ़ूं, चलो किसी की कोई शिकायत, कोई शिकवा शिकायत तो बता दो मुझे। नहीं? पक्का? चलो ठीक है, तो इसको मैं मिटा देता हूं ऐसे चुपके से देखते रहो इसे। या कितना आया भैया? सात बटा चार। बाबू कितना आया? सात बटा चार। यानी अगल की परिमेय संख्या क्या आ गई? सात बटा चार। हमें फिर से लिखना पड़ेगा अगले पेज पे आपको दिखाने के लिए। आ, तो मैं आपको दिखा दूं कितना आया, सात बटा चार। अभी मैं इकट्ठा कर ले रहा हूं, फिर अभी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। एक काम ना करा हो, हमारे पास स्मार्ट बोर्ड है तो हम क्या करें, हुआ जाए एक पेज और न जोड़ लें लो। अब देखो आंसर यहां फाइनल इकट्ठा कर देंगे। हमें निकालना था एक व दो के बीच में पांच परिमेय संख्या से कुछ, तो पहला आया था बाबू मेरे तीन बटा दो, दूसर का आया है सात बटा चार, तीसर का निकाल ले बग नहीं हो, सभी लोग निकाल ले बना। अगर इसको दशमलव में चेंज करेंगे तो कितना आएगा? अरे बाढ़ में ज्यादा दशमलव काहे को चेंज करें हम, रहने दो, ठीक है। आगे चलें तो ये हो गई दो परिमेय संख्या। इसी तरीके से साथी मेरे आप तीसरी परिमेय संख्या भी कर लोगे, फिर चौथी कर लोगे, फिर पांचवी कर लोगे, सभी कर लोगे पक्का। एक बार कमेंट में यस बोलो, कर लोगे? डन। देखो यहाँ पे क्या करना है, समझो यहाँ पे। अब तीसर की परिमेय संख्या के लिए ये मान ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ठीक है। और जहां तक अनंत परिमेय संख्या की बात है तो ये नहीं जरूरी इनका चौधरी को बी जरूर बनाओ हमेशा, ये फूफा नहीं है शादी में डिफी आ जाएंगे, नहीं, इनको छोड़ो, भगाओ इनको। तुम ये भी कर सकते हो क्या, इनको ए मान लो, इनको बी मान लो, लो अब इनके बीच में भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अगर आपको कोई तकलीफ हो रही है तो आप एक काम करो, बताइए क्या करा, तुम इनको ए मान लो और इनको बी मान लो, ऐसा भी कर सकते हो। यानी इनके इनके बीच में भी अभी परिमेय संख्या आएगी, इनके इनके बीच में आएगी, इनके इनके बीच में आएगी, ऐसे अनंत परिमेय संख्या निकाल सकते हो जिसके कोई लिमिट नहीं है। किसी को कोई डाउट, एनी डाउट तो बता दो मुझे, नहीं ना कर लेंगे। तो वैसे वीडियो के बारे में अपने विचार कमेंट जरूर करिएगा, और आपके हजारों बच्चों, लाखों बच्चों के क्वेश्चन का जवाब देने की मैंने कोशिश की आज। और हाँ, ये होमवर्क वगैरह जो मैंने दिया इनको घर से कर लेना, इनको करना नहीं आएगा मुझे बताना, भिन्न वाला भी ऐसे होता है। कहाँ गया, निकल जा बेटा, ये कर लोगे ना पक्का, घर से करना, ठीक है। इनको घर से करना नहीं आएगा मुझे बताना, हम बताएंगे। बिल्कुल वैसे होता, सेम वैसे होगा। इनको ए मान लोगे, इनको बी मान लोगे। आज एक मेथड बताया हूं, कल के क्लास में हम अगला मेथड भी आपको बताएंगे। और ऐसे अपना क्वेश्चन आप भी कमेंट करिए, अगर आपको कुछ भी पूछना है कमेंट करिए, हम बताएंगे, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। याद रहे नंबर पे संपर्क ना करें बच्चे, अगर आप नाइन टेंथ के हैं, नंबर पे संपर्क करने से आपको फ्री क्लास नहीं मिलेगी, फ्री क्लास आपको सिर्फ यूट्यूब पे मिलेगी। और कमेंट करिए अगर आपको जो भी कहना है।